तालाब की, तालाब की मछलियां, देखिए जिसमें कहानी रहेगी हम बता देंगे, ठीक ना। तालाब की मछलियां, प्रेत का बयान, प्रेत का बयान, अकाल और उसके बाद, अकाल और उसके बाद, यह इनकी प्रसिद्ध कविता है, अकाल और उसके बाद। इसमें इन्होंने जब भारत में अकाल, अकाल आया था तो उस अकाल के बाद जो स्थिति थी उसके बारे में आ, कविता देखिएगा। कई दिनों तक चूहा रोआ चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई रही पास। इसमें देखा इन्होंने बताया कि कई दिनों के बाद जो है घर में जब अनाज के दाने आते हैं, तब चूल्हा जलता है, तब लोगों में प्रसन्नता आती है, क्योंकि स्थिति इतनी विकराल थी कि लोगों को खाने की व्यवस्था नहीं थी। एक कविता इनकी और भी है, बारह खड़ी विधाता बातें, पढ़े कि नहीं वह? एक आ, इन्होंने भारत की शिक्षा व्यवस्था पर व्यंग किया था कि उस समय भारत की शिक्षा व्यवस्था कैसी थी, उसको देखिए मैं थोड़ा सा कहानी के रूप में बता देता हूं कि कह रहे हैं कि बारह खड़ी विधाता बांचे, जैसे मैं यहाँ बता रहा हूं बांचना माने पढ़ना, बारह खड़ी क क क की ऐसा होता ना, तो उस समय गुरुजी जो है बारह खड़ी जो पढ़ा रहे थे, बच्चों को पढ़ा रहे थे। अब जिस श्यामपट्ट पर वह पढ़ा रहे थे, लकड़ी का श्यामपट्ट होता था, तो सहतीरों ने जो है घुन ने इस पार से उस पार कर दिया था। और जिस मकान में पढ़ा रहे थे गुरुजी वह चू रहा था, चूना में जानते ना, बारिश में वह चूता था और इधर उधर जो है बिस्तोइया जो है घूमती रहती थी। तो इन्होंने व्यंग किया है कि कैसे ऐसी कठिन परिस्थितियों में भी एक शिक्षक जो है भारत भाग्य विधाता, भारत के भाग्य का निर्माण कर रहा है, ठीक ना। चलिए आगे देखिए, कहाँ बताए थे लास्ट में लिखे था, हाँ आगे लिखिएगा, जमन्या का बाबा, जमन्या का बाबा, आगे रचना है बादल को घिरते देखा, बादल को घिरते देखा, बाबा बटेश्वर नाथ, बाबा बटेश्वर नाथ। हो गया। चना जोर गरम। चलिए अब अगले राइटर लिखिएगा मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद को जान लेते हैं। सबसे पहले इनका जन्म स्थान कहाँ है? बनारस के निकट लमही नामक गांव में। बनारस से चार किलोमीटर उत्तर एक गांव है लमही, वहीं इनका जन्म हुआ था। हम्म, अब थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं। देखिए, इनका वास्तविक नाम था धनपत राय। क्या नाम था? मुंशी प्रेमचंद का वास्तविक नाम धनपत राय था, ठीक ना। नवाब राय यह उर्दू में लिखते थे, ठीक ना। और ये जो प्रेमचंद नाम जो है, प्रेमचंद नाम दया नारायण निगम ने दिया था। चलिए थोड़ा सा इनके बारे में लिख लेते हैं, इनके बारे में लिख लेते हैं।
लिखिए, मुंशी प्रेमचंद को, मुंशी प्रेमचंद को कहानी एवं उपन्यास सम्राट कहा जाता है। कहानी एवं उपन्यास सम्राट कहा जाता है। हो गया? लिखिए, 1936 ईस्वी में आयोजित 1936 ईस्वी में आयोजित प्रगतिशील लेखक संघ, प्रगतिशील लेखक संघ का प्रथम अधिवेशन, का प्रथम अधिवेशन लखनऊ में हुआ था, जिसके जिसके प्रथम सभापति, जिसके प्रथम सभापति अब्लिक अध्यक्ष अब्लिक अध्यक्ष मुंशी प्रेमचंद को नियुक्त किया गया था। लिखिए रचनाएँ, बोले, लिखिए गोदान। देखिए गोदान से एक प्रश्न आया था, उसको जान लेते हैं। गोदान से जो प्रश्न पूछा गया था उसको देखिए, गोदान से जो प्रश्न आया था वह यह था कि मुंशी प्रेमचंद जी का कौन सा उपन्यास ग्रामीण पृष्ठभूमि पर लिखा गया है? मुंशी प्रेमचंद का कौन सा उपन्यास ग्रामीण पृष्ठभूमि पर लिखा गया है? तो कौन सा है? हाँ तो वही लिख लीजिएगा, ग्राम लिखिएगा ब्रैकेट में, ग्रामीण पृष्ठभूमि पर लिखा गया उपन्यास। मुंशी प्रेमचंद्र प्रगतिवादी काव्यधारा के कवि नहीं है भाई, ये लेखक हैं। कवि और लेखक में अंतर है। मुंशी प्रेमचंद कवि नहीं है, लेखक हैं। चलिए, कहाँ बताए थे? गोदान बता रहे थे ना, आगे लिखिएगा। गोदान के बाद लिखिएगा गबन। चलिए बता देता हूं कि कुछ लोग बता रहे हैं कि जो है कि लेखक कौन होता है, कवि कौन होता है। जान लीजिए, नहीं जाने रहेंगे तो प्राइमरी हो जाए ध्वस्त और लड़का हो जाइए आतंकवादी। तो कवि जो कवि कर्मणा इति कवि, अर्थात जो कविता का कार्य करता है वह कवि कहलाता है, ठीक ना। जो कविता लिखता है वह कवि कहलाता है, और जो कहानी यानी जो गद्य विधाएं लिखता है वह लेखक होता है, और जो काव्य विधा लिखता है वह कवि कहलाता है, ठीक ना। क्लियर है? हम्म, कहाँ होता थे? गबन। थोड़ी सी गबन की कहानी भी जान लीजिएगा। खास करके मैं जो है <laughs> पुरुष लोगों को बताऊंगा कि इसमें है क्या कि पत्नी के कारण जो बेचारा इतना गबन करता है, अंत में नौकरी भी जाती है और जो है लोक लज्जा के कारण भाग जाता है। होता क्या है कि उसकी पत्नी जो है डिमांड करती है हाँ, कि हमको जो है ये ज्वेलरी चाहिए। अच्छा, जैसे बेचारा अपना इधर उधर काट कुपट के जो है ला के देता है, अगले महीने और भी डिमांड बढ़ जाती है। इस तरह से वह गबन करता जाता है, गबन करता जाता है और अंत में नौकरी भी सस्पेंड। हाँ, गबन माने चोरी है, वही गबन माने जो घोटाला करता है, नौकरी भी जाती है और अपना भी घर द्वार छोड़ करके भागना पड़ता है, ठीक है ना। चलिए, हाँ, कुल नीलाम हो जाए, ठीक है, आगे हो गया। आगे लिखिएगा कर्म भूमि, रंगभूमि, सेवा सदन, प्रेमाश्रम, प्रेमाश्रम, निर्मला। जहां निर्मला लिखे हैं वहीं लिखिएगा अनमेल विवाह पर, अनमेल विवाह पर। देखिए इसमें होता क्या है कि लड़की के पिता जो है, लड़की की उम्र काफी कम होती है और जो लड़का है वह अधेड़ उम्र का था, लेकिन गरीबी के कारण वह अपनी पुत्री का विवाह लड़की से कहीं ज्यादा उम्र के लड़के से विवाह करता है। और मुंशी प्रेमचंद ने अनमेल विवाह के बाद हुई स्थितियों के बारे में जिक्र इस ग्रंथ में इन्होंने किया है। हम्म, वही निर्मला लड़की का नाम है। ये जो आ, निर्मला है इसी लड़की का नाम है और इसी लड़की का अनमेल विवाह करा दिया, किसी वृद्ध व्यक्ति से विवाह करा दिया जाता है, वही है, ठीक ना। चलिए आगे, आगे लिखिएगा मान सरोवर, मान सरोवर, इसमें लिखिएगा मुंशी प्रेमचंद की कहानियों का संग्रह, मुंशी प्रेमचंद की कहानियों का संग्रह।
आठ भाग, आठ भाग, लगभग तीन सौ कहानियां। मानसरोवर <coughs> मानसरोवर मुंशी प्रेमचंद की कहानियों का संग्रह, आठ भाग, और इसमें लगभग तीन सौ कहानियों का संग्रह। देखिए प्रश्न आपसे ये पूछा जाता है, मानसरोवर के कितने भाग हैं? कितने भाग हैं? आठ। मानसरोवर है क्या? कहानियों का संग्रह। किसकी कहानियों का संग्रह? मुंशी प्रेमचंद। आगे लिखिएगा, देखिए करबला, प्रेम की बेदी, अलगोझा, अलगोझा, ठाकुर का कुआं, दामुल का कैदी, नमक का दारोगा, ठाकुर का कुआं, बूढ़ी काकी, ईदगाह, सोजे वतन, सोजे वतन। जहां सोजे वतन लिखे हैं उसी का आगे लिखेगा ब्रैकेट में। लिखिए, इस कहानी को, इस कहानी को ब्रिटिश सरकार ने, ब्रिटिश सरकार ने राजद्रोह का, राजद्रोह का मुकदमा लगाकर, राजद्रोह का मुकदमा लगाकर इसे जब्त कर लिया था।
हो गया? चलिए नई लाइन सीखिएगा। शतरंज के खिलाड़ी, शतरंज के खिलाड़ी, पंच परमेश्वर, आत्माराम, बड़े घर की बेटी, पूस की रात। पूस की रात इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आई है कई बार। ईदगाह, पूस की रात, पंच परमेश्वर, ठाकुर का कुआँ, बड़े घर की बेटी, ये सब कहानियाँ इनकी महत्वपूर्ण हैं और परीक्षा में अक्सर पूछ ली जाती हैं। अगले राइटर हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी। 300 कहानियाँ हैं, बहुत कहानियाँ, क्या करेंगे सब लिख करके, बहुत कहानियाँ हैं। चंद्रधर शर्मा गुलेरी, हाँ जो इंपॉर्टेंट है वही बता मैं रहा हूँ। चलिए कहाँ बताना था? अलगोजा, इसको मिटाऊं। चंद्रधर शर्मा गुलेरी, लिखिए। इनकी कहानी को, इनके माने किसकी? हाँ गुलेरी जी की। इनकी कहानी को हिंदी कहानी साहित्य, हिंदी कहानी साहित्य का मील का पत्थर कहा जाता है। मील का पत्थर कहा जाता है। मील का पत्थर, मिल नहीं मील, मां बड़ी मात्रा, मील का पत्थर कहा जाता है। कभी-कभी अंग्रेजी में भी आता है, अंग्रेजी में लिख लीजिएगा the mile stone, bracket में the mile stone. मील जानते हैं ना, सड़क के किनारे आप देखेंगे कि किलोमीटर वाला पत्थर लगता है ना, उसी को, क्योंकि पहले जो दूरी का पैमाना था वह मील में होता था। एक मील बराबर 1600 मीटर, ठीक ना? जैसे एक किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर, वैसे ही एक हजार क्या ना, एक हजार मीटर बराबर जो है एक किलोमीटर, वैसे ही एक मील बराबर जो सोलह सौ मीटर, ठीक ना? तो प्रश्न कभी कभी यहां से आता है, the mile stone किसकी कहानियों को कहा जाता है? उत्तर होगा चंद्रधर शर्मा गुलेरिया। लिखिए रचना, उसने कहा था। उसने कहा था। जहां उसने कहा था वहीं लिख लीजिएगा उन्नीस सौ पंद्रह। उसने कहा था उन्नीस सौ पंद्रह। देखिए गुलेरी जी की प्रसिद्धि जो है इसी कहानी पर हुई थी। किस पे? उसने कहा था। अब इसको थोड़ा सा जान लेते हैं। इस कहानी का जो नायक है ये बा मनीषा कुमारी तोहके ना पता बा, उन्नीस सौ पंद्रह में का मतलब ई बा कि उन्नीस सौ पंद्रह में ई लिखल बा। कालिदास खानदान कहूँ का उन्नीस सौ पंद्रह लिखने का मतलब यह है कि यह कहानी उन्नीस सौ पंद्रह में लिखी गई थी। तो कालिदास से लोगों से हम परेशान रही ला। हाँ हाँ, उसने कहा था। अब क्या कहा था यह बतावत थी। देखे, यह कहानी जो है प्रथम विश्व युद्ध के बाद लिखी गई थी। हाँ, अब हुआ क्या था, इसका नायक था लहना सिंह। कभी कभी पूछ लेता है कि इसका नायक कौन है, लहना। देखा, लहना मत लिख दिया, लहना है, ठीक ना। इस कहानी का जो नायक है लहना सिंह, पूरी कहानी थोड़ा सा जान लेते हैं सारगर्भित तरीके से, बहुत थोड़ा में बताएंगे।
देखिए, ये जो लहना सिंह है, यह अपने पड़ोस में रहने वाली एक लड़की थी, उसके घर इसका आना जाना था और वह इस लड़की से प्रेम करता था, लहना सिंह। बाद में लहना सिंह भर्ती हो गया फौज में और उस लड़की का विवाह मेजर जिस बटालियन में यह लहना सिंह था उसी बटालियन के मेजर से उस लड़की का विवाह हुआ था। अब जब अब विश्व युद्ध में लोग जा रहे थे तो उस लड़की ने लहना सिंह को पहचाना और लहना सिंह को पहचान करके बुलाया, क्योंकि पहले पर्दा प्रथा थी, लहना सिंह उसको जान ध्यान नहीं नहीं दे पाया था। और लहना सिंह ने कहा था, लहना सिंह से वह लड़की कही थी कि तुम किसी भी कीमत पर अपने स्वामी की, अपने मालिक की रक्षा करना, ठीक ना। अच्छा, अब ये क्या होता है कि जंग में हमेशा साए की तरह मेजर साहब के साथ लगा रहता था, यहां तक कि हाँ हाँ मेजर साहब आगे कितनी भी कठिनाइयां हो जाएं लेकिन किसी भी परिस्थिति में यह लहना सिंह मेजर साहब का साथ नहीं छोड़ता था। अच्छा, जब वहां से लौट करके साकुशल जब यह आता है, मेजर सिंह के यहाँ भोज पर आमंत्रित होता है, तब वह देखता है कि यह तो वही लड़की है जिससे मैं पहले प्रेम करता था। यही कहानी है, उसने कहा। चलिए आगे लिखिएगा, बुद्धू का कांटा, बुद्धू का कांटा, सुखमय जीवन, सुखमय जीवन। देखिए ये तीन कहानी ही लिखे और तीन कहानियों के कारण ही इनकी प्रसिद्धि हुई है। जैसे कविवर बिहारी लाल ने एक रचना लिखा और एक रचना लिख करके अमर हो गए। आज भी आप देखेंगे बिहारी सतसई के पढ़ने वालों की कमी नहीं है। ठीक उसी तरह से गुलेरी जी तीन कहानी लिखे थे। उसने कहा था बुद्धू का कांटा, सुखमय जीवन। चलिए आगे लिखते हैं। अगले राइटर हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी। लिखिए, द्विवेदी जी मुख्यतः द्विवेदी जी मुख्यतः, अच्छा ठीक किए तीन लिखे। हाँ झूठे टेंशन हम लोगों को दे दिए हैं, एक एक लिखे होते तो कम पढ़ना पड़ता। हम्म, सरकार बहुत पैसा देती है प्राइमरी अध्यापकों को, हाँ? तब ये नहीं कहोगे कि जो है कि हम पैसा थोड़ा थोड़ा ही मिले, हाँ? अरे मैं कई बार बताया हूँ कि यदि छात्र राष्ट्र निर्माता है तो शिक्षक युग निर्माता। आप एक युग का निर्माण करेंगे मार साहब, कहाँ भूले। अब एक बतौले रहा मान लो नहीं मिलल हो का होए। चलिए, प्राइमरी में के काले पढ़ावे बहुत है, हम ना जानते का होला हुए। चलिए, कुछ नहीं देखे, सीधे सीधे एक बात फंडा है, पद प्रतिष्ठा और पैसा, पद प्रतिष्ठा और पैसा, टीचिंग जॉब है ऐसा। अब एक आगे मत उनको कहा बाबा, हाँ कहाँ बताए थे? यह मुख्यतः द्विवेदी जी मुख्यतः ललित निबंधकार हैं। लिखिए रचनाएं, अशोक के फूल, अशोक के फूल, हो गया। तुम चंदन हम पानी, अशोक के फूल। इसके बाद जो है तुम चंदन हम, नहीं, नहीं तुम चंदन हम नहीं है, ये तो गलत हो गया है। अशोक के फूल, तुम चंदन हम पानी काट दीजिएगा, वो विद्यानिवास मिश्र का है। अशोक के फूल हो गया। विचार और वितर्क, विचार और वितर्क, कल्पलता, कुटज, कुटज इनकी इंपॉर्टेंट अक्सर पूछ जाती है, कुटज। विचार प्रवाह, विचार प्रवाह। बाण भट्ट की आत्मकथा, अंडरलाइन कर लीजिएगा इसको, जिसको जिसको बता रहे हैं अंडरलाइन करते जाइएगा। बाण भट्ट की आत्मकथा। अनाम दास का पोथा, ये भी कई बार पूछा गया है। अनाम दास का पोथा। पुनर्नवा, आलोक पर्व, चारुचंद्र लेख। अब अगले राइटर है डॉक्टर राही मासूम रजा। अनाम दास का पोथा, अनाम दास का पोथा, डॉक्टर राही मासूम रजा। देखिए इसमें यह मूलतः, यह मूलतः आंचलिक उपन्यासकार हैं। यह मूलतः आंचलिक उपन्यासकार हैं। देखिए अंचल माने होता है किनारा, जैसे आप देखे होंगे लिखा होता है पूर्वांचल, है ना, पूर्वधन अंचल, पूरब का किनारा। अंचल माने होता है किनारा, अर्थात जब कोई लेखक किसी क्षेत्र विशेष की घटनाओं को लिखता है तो उसे आंचलिक लेखक कहते हैं। अब ये लिखे हैं अधिकतर उपन्यास, इसलिए इनको आंचलिक उपन्यासकार कहा जाता है। चलिए लिखिए, क्या लिखे हैं, हो गया, लिखिए आगे। आधा गांव, प्रमुख रचनाएं में लिखिएगा, प्रमुख रचनाएं। आधा गांव, आधा गांव के बारे में बता देता हूं, आधा गांव क्या है। देखिए, गाजीपुर, वीरों की धरती गाजीपुर। कहा जाता है कि आज भी सेना में सबसे ज्यादा जवान अगर कहीं के हैं उत्तर प्रदेश में तो वह है गाजीपुर। हुआ क्या था कि जब भारत पाकिस्तान से युद्ध हुआ था तो उस युद्ध में जब सैनिक शहीद हो जाते थे तो उस समय जो है सैनिक की डेड बॉडी भारत या उसके जो है घर नहीं आती थी। हाँ, जिस रेजिमेंट में वह भर्ती होता था उसी रेजिमेंट, रेजिमेंट में उसका दाह संस्कार हो जाता था। केवल टोपी आती थी। आप देखेंगे सैनिक टोपी पहनता है ना, तो टोपी केवल आती थी। बाद में माननीय मुलायम सिंह यादव ने कहा कि सैनिकों के पार्थिव शरीर को ससम्मान उनके पैतृक जिले में भेजा जाए और उनको जो है ससम्मान उनका अंतिम संस्कार किया जाए। हाँ, ये मुलायम सिंह की देन है। माननीय मुलायम सिंह ने कहा कि जो भी यहाँ, जब ये भारत के रक्षा मंत्री थे तब इन्होंने कहा था। अब आज देखेंगे आप सैनिकों का पार्थिव शरीर ससम्मान जो है घर आता है, फिर घर से जो है अंतिम संस्कार। तो हुआ क्या था कि जब वहां से यह सूचना मिलती थी, हर पांचवा सैनिक मरने वाला था गाजीपुर का, ठीक ना। अब हुआ क्या कि हिंदुओं में काफी आक्रोश हो गया इस घटना को लेकर के, और उन्होंने क्या किया कि एक मुस्लिम आबादी का गांव था जिसको ता-, चारों तरफ से घेर करके जला देते हैं। इसने कहा अटल बिहारी वाजपेयी की देन है, ज्ञान चक्षु बढ़ाइए, माननीय मुलायम सिंह की देन है। भारत के रक्षा मंत्री जब यह सियाचिन ग्लेशियर पे गए तो सेना के जवानों ने कहा कि मुलायम सिंह जी, आप मंत्री जी, आप जो है ये कोट पहन ले। इन्होंने कहा कि यादव का लड़का हूं, हमको ठंडी काहे लगेगी। जब ये वहां गए तो हालत खराब होने लगी। तब इन्होंने यह दर्द जाना कि वास्तव में सैनिक कितनी कठिनाइयों से यहाँ जीवन यापन करता है, ठीक है ना। मुलायम सिंह की देन है, बढ़ा लिया ज्ञान। अटल बिहारी वाली देन ना है। अटल बिहारी में जल्दी उन्नीस निन्यानवे के घटना, इससे पहले की बात थी।
चलिए, कहाँ बता रहे थे? हम्म तो उस गाँव को जो है जला दिया गया, उसी विभीषिका पर लिखा गया है इनका ग्रंथ आधा गाँव। आगे लिखेगा, कटरा बी आरज़ू, कटरा बी आरज़ू, ओस की बूंद, ओस की बूंद, टोपी शुक्ला, सीन सेवेंटी फाइव, सीन सेवेंटी फाइव, हिम्मत जौनपुरी, मैं एक फेरी वाला, मैं एक फेरी वाला, नीम का पेड़, दिल एक सादा कागज, दिल एक सादा कागज। अगले राइटर लिखेगा मोहन राकेश, मोहन राकेश। इनको देखते हैं कल। आज के लिए इतना ही, बाकी 1975 का दृश्य चलिए बताएँगे किसी दिन, समय रहेगा तो राहुल पूछ लेना। आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं।
चलिए भाई गुड मॉर्निंग एवरीवन। अरे थोड़ा बोल दीजिए उसमें मार्कर उर्कर लेकर आए इंक वर्क के। चलिए ठीक है। हाँ सभी लोगों को गुड मॉर्निंग भाई। ठीक है क्लास कंटिन्यू करते हैं हम। सर एसएमएस ओपन कर दीजिए। अरे है तो भाई तुम्हारा मैसेज तो आ रहा है, अब क्या करें। चलो आ जाओ, क्लास कंटिन्यू करते हैं भाई। कल हम लोग कौन सी टाइप पढ़ रहे थे भाई? टाइप फाइव या सिक्स बताओ। फाइव। सर आपकी वॉच अच्छा अच्छी है, thank you दीक्षा। ठीक है ओके। हम्म क्या होता है? अरे ठीक है चलो चलो भाई देखो ध्यान से, अब हम नेक्स्ट स्मार्ट लगने से, अरे कुछ नहीं, स्मार्ट स्मार्ट कोई नहीं होता, चलो सब अच्छा है जो है। अगला क्वेश्चन करते हैं भाई, टाइप फाइव चल रहा।